नमस्ते, welcome to Sangita fashion. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और इस साड़ी की blouse design है वो शेयर कर रही हूँ। ये दोनों कलर कॉम्बिनेशन के साथ एक ही है, एक सिर्फ साड़ी थोड़ी सी डार्क है और ब्लाउज़ फेंट है, सिर्फ यही अंतर है। तो हम एक ही कलर कॉम्बिनेशन के साथ आज blouse design बनाएंगे। अगर आपको ये साड़ी पसंद है तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। अब हम हम ब्लाउज़ का मेजरमेंट ले लेते हैं। ये जो ब्लाउज़ है ये 42 इंच के मेजरमेंट के साथ है और 42 इंच के मेजरमेंट के साथ ये blouse design होने की वजह से इसकी हाइट भी साढ़े पंद्रह है। ये बड़ा ब्लाउज़ है तो इसकी डिज़ाइन हम इस तरह से, इसका आर्म होल और छः इंच का है ये, और इसका जो शोल्डर है वो भी छः इंच का है। और इस अब हम इसके गले का आकार और गला पट्टी लेंगे। नीचे की गला पट्टी मैंने तीन इंच की रखी हुई है, लेकिन वो सिलाई मार्जिन के साथ रखी हुई है। आप जब भी नीचे की गले पट्टी ले तो सिलाई मार्जिन के साथ रखना। और ये शोल्डर पट्टी है, है वो भी मैंने सिलाई मार्जिन के साथ तीन इंच की रखी हुई है। ये बड़ा मेजरमेंट फोर्टी टू का मेजरमेंट होने की वजह से मैंने इसका जो गला है वो ढाई इंच का रखा हुआ है और ऊपर तीन इंच की शोल्डर पट्टी हम इसको ज्वाइन करेंगे। ये स्क्वायर बनने के बाद बाद हम इसके अंदर गले का आकार निकाल लेंगे। गले का आकार निकालने के लिए मैंने ये ब्लाउज़ को इधर इधर जी जो बैक साइड होती है वहाँ पे मैंने पाँच इंच का अंतर लिया हुआ है और इस पे हम गले का आकार बनाएंगे। गले की डिज़ाइन जो है मैंने कुछ इस इस प्रकार से बनाई है, आप देख लेना। ये राउंडर शेप में कुछ इस तरह से आकार, हम गले का आकार इस राउंडर शेप के साथ ही निकालेंगे। और फिर मैंने उसके अंदर की साइड से ये एक इंच के मार्जिन के साथ आप रखना, एक इंच के मार्जिन के साथ मैंने ये गले का आकार दिया हुआ है। अब हम इसके गले का आकार बाकी का कंप्लीट कर लेंगे। कुछ इस तरह से मैंने उसको गले का आकार दिया हुआ है और उसके अंदर भी हम हम डिज़ाइन के लिए ये एक इंच के अंतर के साथ हम ये एच एक इंच का अंतर है उसके साथ ये डिज़ाइन का लिया हुआ है। आज हम इस प्रकार की डिज़ाइन इस ब्लाउज़ पर बनाएंगे। ये तो आप वीडियो के एंड तक बने रहिए। आज हम बहुत ही खूबसूरत blouse design बना रहे हैं, आप देखेंगे तो सच में आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे मुझे कि एक मैं जो बोल रही हूँ डिज़ाइन सच में खूबसूरत है या नहीं। मुझे ये खुद पसंद आई, इस वजह से मैं आज बोल रही हूँ कि बहुत ही खूबसूरत है।
हम जब ये ब्लाउज़ पलटी करने के लिए लेंगे तो मैंने नीचे अस्तर का कपड़ा रखा हुआ है और ऊपर उल्टा ब्लाउज़ का फैब्रिक है। इस तरह से हम आज मैं बिना पेपर पट्टी के काम कर रही हूँ। तो बिना पेपर कट पट्टी के जब आप काम करेंगे तो ब्लाउज़ के फिनिशिंग का ध्यान ज़्यादा रखना पड़ता है। मैं इसलिए ये पिन से, वो पिन से पूरा पैक कर देती हूँ ब्लाउज़, उसके बाद ही मैं उसके ऊपर टिप लगा देती हूँ। अब ये जो नीचे की गला पट्टी है ना तो उसमें उसका अंतर बहुत कम है तो इस वजह से ये काम बहुत ध्यान से करना पड़ता है। अब इसको हम पलटी कर लेंगे। पलटी करने के बाद और हम इसके ऊपर प्रेस टिप लगाएंगे। ये तो छोटा सा तीन इंच का ही अंतर था तो वो पलटी करने के लिए सिर्फ ढाई इंच का अंतर बचा हुआ था तो इस वजह से पलटी करने के लिए थोड़े से दिक्कत हो रही थी। फिर भी अब इसको इसको हम प्रेस टिप लगाएंगे। प्रेस टिप लगाने के बाद यहाँ से कट थोड़ा कम हुआ था तो मैंने वो कट ज़्यादा कर दिया और अब हम ये प्रेस टिप पूरी कर लेंगे। कैनवास ना होने की वजह से हमें काम बहुत ध्यान से करना पड़ता है। बिना कैनवास के ये बनाना हो तो कहीं भी ये गला का जो है खींचना नहीं चाहिए तो तभी गला अच्छी तरह से आकार में बैठ जाता है। अब हम नीचे के साइड भी प्रेस टिप लगाएंगे। नीचे के साइड से होने के बाद ये बाहर की साइड से ये भी हम इसके ऊपर टिप लगाएंगे। ब्लाउज़ बनाने के लिए वो कपड़ा इधर उधर नहीं जाता है। फिर फिर शोल्डर के बीचों बीच रखकर और नीचे टक्स लगाएंगे। टक्स में दो बार टिप लगाने के बाद ही टक्स लगाना। अब हम ये गला एक पेपर के ऊपर ड्रॉ कर लेंगे। पेपर और ब्लाउज़ को सेट कर लेना है। सेट करने के बाद उनको पिन से टक करके इस तरह से उसको ड्रॉ करना है। फिर पिन निकाल कर और उसको इस तरह से डार्क ड्रॉ करना है और फिर ये डेढ़ इंच के अंतर के साथ इसके अंदर की डिज़ाइन निकाल लेना है। इस अब हम इसको पेपर को कट कर लेंगे। जितना हमें चाहिए उतना ही पेपर रखना है और ऊपर के साइड से जो हमने डिज़ाइन के लिए ड्रॉ किया था उस तक पेपर को कट कर लेना है। अब हम इसकी डिज़ाइन बनाएंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने ये ढाई इंच का पेपर, ढाई इंच की पट्टी ली हुई है। इस पट्टी के साथ हम अब ब्लाउज़ में इतना कपड़ा नहीं रहता है कि एक बड़ी पट्टी निकल जाए या फिर डिज़ाइन के लिए ज़्यादा, तो आप आप इस तरह से पट्टियाँ जोड़कर आपको जितने डिज़ाइन के लिए पट्टी चाहिए उतनी एक साथ जोड़कर ही आप डिज़ाइन के लिए ऐसे पट्टी निकालना, ताकि जब डिज़ाइन कम पड़ जाए या फिर जा ऐसा नहीं फिर से पट्टी निकालो, फिर से बनाओ, उससे ही ये पहले ही पट्टियों को जोड़ लगा कर फिर पलटी कर देना। ये काम आसान तरीका होता है काम का। ऐसे ही आसान तरीके के साथ ही आप काम किया करो ताकि ये डिज़ाइन बनाने में तकलीफ़ भी नहीं होती है और प्रॉब्लम भी नहीं आता है। हम आसानी से बना सकते हैं। फिर एक बार डिज़ाइन बनाने के लिए लग जाए और कम पड़ जाए, वो भी अच्छा नहीं दिखता है। इस वजह से पहले से ही आप डिज़ाइन के लिए, अब मैंने ये ये डिज़ाइन के लिए अंतर रखा हुआ था। वो अंतर के साथ आप कुछ इस ट्रिक के साथ आज हम cutting करेंगे। तो cutting करने में भी प्रॉब्लम नहीं आती है। एक एक कट करना, करके रखने की बजाय सब पट्टियाँ एक साथ कट हो जाती है। तो काम में कुछ कुछ ऐसे ट्रिक्स का इस्तेमाल भी करना चाहिए जिससे हमारा काम जल्दी से हो जाए। और अब हम ये सुई की मदद से ये इसको इस तरह से पैक कर लेंगे। ये सुई की मदद से मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि ये दो तीन चुन्नटें आ जाती है तो ये डिज़ाइन में बहुत अच्छे दिख जाती है। अगर आपने वैसे ही लिया और किया तो भी चलेगा, लेकिन ये खुलती नहीं है सुई की मदद से। अब हमने ये सब पैक कर लिया। अब ये एक एक करके इसको हम सेट कर लेंगे। जो आकार हमने गले का निकाला था उसके ऊपर इस तरह से एक एक को सेट कर लेना है। देखिए इस तरह से नीचे की साइड को भी देखकर उसमें कितना अंतर रहता है, ये सब देखकर ही ऊपर की साइड सेट कर लेनी है। इसके बाद सब गोलाकार में सेट कर लेना है। दोनों साइड के आकार को देखकर ही सेट कर लेना है। ये देखिए ये पूरा हुआ। अब नीचे के साइड को भी हम फिट कर लेंगे। ये एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल लेना है। अब यहाँ से जो हमने रेशा बनाई हुई थी उसके ऊपर ही टिप आनी चाहिए। इस तरह से टिप को लगाना है। अब देखिए यहाँ पर उसी हिसाब से आई हुई है और सभी में एक समान अंतर रखना है। अब हम ऊपर के साइड से गोट लगाएंगे। गोट लगाने के लिए आप ये डेढ़ इंच की पट्टी रख रखकर उसके ऊपर और इस तरह से उसको सेट करना है। सेट करने के बाद आप उसका एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल लेना है, छोटे-छोटे कट्स लगा देना है और फिर उसके बाद इस तरह से मुझे इसके ऊपर लेस बिठानी है तो मैं गोट की जगह इसको बड़ी पट्टी में कन्वर्ट कर रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने इस तरह से बड़ी पट्टी बनाई हुई है। तो अब हम इसके ऊपर लेस लगाएँगे। कस्टमर की डिमांड थी कि यहाँ पर गोट नहीं बल्कि लेस चाहिए, तो मैंने इस तरह से लेस लगाने के लिए वो पट्टी को बड़ा रखा है। अब ये लेस को हम दोनों तरफ से टिप लगाने के बाद अब हम इसको ब्लाउज़ में अटैच कर लेंगे। ब्लाउज़ में अटैच करने के लिए आप पिंस का इस्तेमाल कीजिए। पिंस के इस्तेमाल से हम बहुत ही खूबसूरत तरीके से कहीं भी चुन्नटे या कुछ ना आए, इस तरीके से हम ये ये फिटिंग कर सकते हैं। अब देखिए कितनी अच्छी तरह से फिट बैठ जाता है। फिर इसके ऊपर हम लेस लगाएंगे। लेस को, इस लेस को भी हम डबल टिप लगाएंगे। डबल टिप लगाने से लेस की फिनिशिंग बहुत अच्छी तरह से आ जाती है। आप कभी भी जब एक सेंटीमीटर की लेस हो तो उसके ऊपर डबल टिप ही लगाना। हाँ, अब हम साइड लेस लगाएंगे। जो हमने स्टार्टिंग में डिज़ाइन ड्रा किया था उस डिज़ाइन के हिसाब से हम ये लेस लगाएंगे। यहाँ से हमने पाँच इंच का अंतर लिया हुआ था, तो वही पाँच इंच के अंतर के साथ हम ये लेस लगाएंगे और लेस के ऊपर कुछ इस तरह से डबल टिप लगा लेनी है। अब हम दूसरी लेस भी लगाएंगे। दूसरी लेस के बीच एक इंच का अंतर रखना है। एक इंच के अंतर के साथ हम बहुत ही खूबसूरत ये ये लेस लगाएंगे। तो ये एक इंच के अंतर के साथ ये लेस दिखने और ये ग्रीन ब्लाउज़ होने की वजह से उसके ऊपर गोल्डन कलर तो बहुत ही ज़्यादा खुलता है। है अगर आपका ब्लाउज़ का कलर कौन सा है ये देखकर भी आप कुछ ऐसा काम करें जिससे ज़्यादा खुलता है तो बनाने में भी बहुत अच्छा लगता है और कस्टमर भी खुश हो जाता है डिज़ाइन देखकर। अब हम इसके ऊपर भी डबल टिप लगाएंगे। डबल टिप लगाने के बाद इस तरह से डबल टिप लगाएंगे। डबल टिप लगाने के बाद ये दूसरी लेस भी एक इंच के अंतर पर सेट कर लेंगे। जब आपको काम का एक्सपीरियंस हो जाता है तो आप ये जो अंतर है एक इंच का बिना नापे भी आप इसको वो एक इंच का अंतर पहचान सकते हैं। तो जब जितने प्रैक्टिस हो जाए उस हिसाब से हो जाता है। अब ये साढ़े तीन इंच इंच के चौकोर कपड़ा लिया हुआ है। जब मैंने मेरे कई कई डिज़ाइंस मेरे blouse डिज़ाइंस कुछ इस प्रकार के है जो हम ये रोलिंग डिज़ाइन बनाते हैं, ये रोल करके डिज़ाइन बनाते हैं। ये ये ऐसे कई है मेरे चैनल पे, मेरे कस्टमर को ये डिज़ाइन इसमें फ्लावर हो या फिर ब्लाउज़ के ऊपर डिज़ाइन हो, ये मेरे हर कस्टमर को बहुत पसंद आता है। तो मैं ज़्यादातर फ्लावर बनाना हो तो भी यही डिज़ाइन इस्तेमाल हो जाती है और blouse design में भी ज़्यादातर कस्टमर यही डिज़ाइन की डिमांड करते हैं। तो मुझे ये प्रैक्टिस हो चुकी है, लेकिन ये डिज़ाइन बनाते वक्त पूरी ही टाइट बना लेना ताकि ये थोड़ी भी ना खुले। और अगर कपड़े की वजह से भी कहीं कहीं अगर सिल्क का कपड़ा हो तो एक आध बार और खुल जाती है तो उस कपड़े पे बनाते वक्त भी ध्यान से बनाना। अब हम इसका फ्लावर डिज़ाइन बनाएँगे सुई और धागे की मदद से कुछ इस तरह से ये फ्लावर डिज़ाइन बना लेना है। फिर इसको पैक करते चलना है। पैक करने के बाद मेरे पास ये रेडीमेड बटन था तो वो रेडीमेड बटन मैंने इसके ऊपर लगाया है। अगर आपके पास बटन बनाने की मशीन हो तो ये बटन आप कलर मैचिंग भी बना सकते हैं। मेरे पास है, लेकिन कस्टमर को ये गोल्डन कलर का चाहिए था तो मैंने ये रेडीमेड बटन लगा दिया। अब हम ये दो बाय दो के अंतर के साथ जो त्रिकोण बनाया था उससे ये सर्कल बनाया और इस सर्कल के साथ इसको पलटी कर लेना है। इसको अंदर के साइड से पूरा कपड़ा डालकर फिर उंगली की मदद से अंदर के जो कपड़ा था वो पूरा बाहर निकाल कर इसके ऊपर कुछ इस तरह से राउंड के साथ टिप लगा लेनी है। फिर इसके ऊपर लेस लगा ली है। मैंने जो बची हुई लेस थी जो उसमें इस्तेमाल हुई वो सभी बची हुई लेस के साथ ये राउंड राउंड में डिज़ाइन बनाई। ये हम फ्लावर के लिए लटकन बनाएँगे। लटकन कुछ इस तरह से डोरी की हेल्प से हम ये लटकन बनाएँगे। अब देखिए इस तरह से ये लटकन पूरे हुए। ये लटकन इस फ्लावर के साथ बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। अब हम लटकन को फ्लावर में अटैच कर लेंगे। अटैच करने के लिए इस तरह से सुई धागे के मदद के साथ इसको अटैच कर लेना है। अब इसको हम ब्लाउज के ऊपर अटैच करेंगे। ब्लाउज के डिज़ाइन के बीचों बीच इसको अटैच कर लेना है।
इसको पैक करने के बाद हम ऊपर के साइड से जो गला है उसके लटकन बनाएंगे। ये लटकन मैं ये सिंपल वाले लटकन बना रही हूँ। ये लटकन बहुत आसान है, हर कोई बना सकता है। सिर्फ एक चौकर और कपड़ा जितना लटकन लंबा चाहिए उस हिसाब से आप चौकर कपड़ा लेकर इसको बना सकते हैं। देखिए ये लटकन दिखते भी बहुत खूबसूरत है, है और बनते बहुत इजी तरीके से है। अब इसको हम ब्लाउज़ में अटैच कर लेंगे। देखिए इस तरह से नाप लेकर दोनों साइड से एक ही अंतर में इसको अटैच करके इसको इस तरह से पैक कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर मनी बिठाएंगे। आप एक एक करके चार धागों को एक साथ मिलाकर आकर आप मनी बिठाएंगे तो दो तीन धागे जब डालते हैं तो ही मनी पैक हो जाता है। है कुछ इस तरह से हम दो तरीक़ों से मैं आपको मनी बिठाना दिखा रही हूँ। आप जो पसंद आए उस तरीके से मनी उसके ऊपर फिट कर लेना। हाँ, अब ये तीसरे साइड से आपको अगर ये मनी आ, मैंने छोटे वाले मनी कस्टमर के हिसाब से लगाई है, आप बड़े वाले भी लगा सकते हैं। अगर आपको मेरी ऐसी ही blouse design और स्लीव डिज़ाइन पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों और रिश्तेदारों में डिज़ाइन पसंद आए तो शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.